असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स म्यूट इंट्री टेस्ट जो आज पेपर हुआ 22 अफ ऑगस्ट 2022 उसके कुछ सवालात मैं आज आपके साथ एक्स्पेन कर रहा हूं यह मुझे बहुत देर से मिले जैसा कि कुस्चन नबर वन है 2sin3x एक फंक्शन है इसकी हमें क्या फाइंड करनी है डोमेन भी पूछ रहे हैं और इसकी हमसे रेंज भी पूछ रहे हैं यह के सामसी के उस्ता तो अब इसकी जो डोमेन होगी वो तो हम जानते हैं कि साइन कभी भी हमें इंफिनिटी और आयोटा रिजल्ट नहीं देता तो की डिफिनिशन भी यही है कि आपको जब भी हम कोई डोमेन मतलब हम इंसर्ट करें ऐसी वेल्यू को इंसर्ट करें ताके फंक्शन में तो रिजल्ट हमें ना ही हमें इंफिनिटी मिले और ना ही हमें कॉम्पलेक्स मिले मतलब आयोटा ना मिले तो साइन की एंगल में इस ए amount Ho-jahe, उसके बाद आगर range की बात करें तो we कि होता है माइनस जै कि साइन की जो range होती है साइन की, इसकी ऐसकी जी है, वह क्या होती है माइनस 1 से लेकर one तक in enclosed interval मतलब माइनस 1 से कम value नहीं दे सकता और one से ज़्यादे नहीं दे सकता इनके बीच में काफी माइनस 1 भी देता है कभी 1 भी देता है तो अगर इसको हम 2 से इधर देखिए यह अगर 2 से multiply कर देंगे तो result यह क्या हो जाएगा range आपकी क्या हो जाएगे इस function के लिए इस function के लिए range हो जाएगे minus 2 से लेकर 2 तर so this would be the range एक यह सवाल था एक सवाल था derivative का question number 2 इसको हम यू मान लेते हैं इसको हम वी मान लेते हैं तो हमारे पास एक formula आता है क्या वी यू डेश माइनस यू वी डेश डिवाइड़ बाई वी स्क्वाइर तो वी हम से हम लिखेंगे x प्लस 1 उसके बाद यू का डेरिवेटव अगर हम निकालें तो इसका डेरिवेटव सिंप्ली वन हो जाएगा फिर माइनस यू से में x-1 और वी का जो है वह डेरिवेटव इसका डेरिवेटव भी क्या हो जाएगा वन हो जाएगा divided by V स्कार मतलब x plus 1 whole square तो यह रिजल्ट आपका क्या मिलेगा x plus 1 यह इसको से multiply कर दें तो यह हो जाएगा माइनस का x plus का 1 divided by x plus 1 का whole square इधर x और x cancel हो जाएगा result बचेगा 2 upon x plus 1 whole square so this would be the derivative of the function उसके बाद एक सवाल था limit x approaches to minus 1 एक ऐसा function था जो मुझे students ने send किया function तो पता नहीं किसा था लेकिन यहां पर 3x square minus x cube divided by 2x into x यह एक ऐसा function इन्होंने दिया है तो मैं यह कहूंगा कि इस x को और इस x को आप cancel कर दें ऊपर क्या बचता है 3x square minus x cube divided by 2 इसमें अगर आप limit apply कर दें x approaches to minus 1 apply limit अगर आप कर देंगे apply limit का मतलब यह है कि x की जगा पर आप minus 1 रखतें तो 3 into minus 1 का whole square minus minus 1 का whole cube divided by 2 तो 3 into 1 minus यह हो जाएगा minus का 1 क्योंकि power 3 odd power है इसलिए minus 1 result मिलेगा divided by 2 तो यह हो जाएगा 3 minus into minus plus 1 divided by 2 तो यह हो जाएगा 4 divided by 2 that would be equal to 2 तो 2 answer आजाएगा इसका उसके बाद एक सवाल था कि in case अगर if इसको हम question number 3 मान लेते हैं इसको हम question number 4 मान लेते हैं if कहां था हाँ sine inverse of radical 3 upon 2 अगर यह function है if theta is equal to this then theta किसके बराबर होगा angle किसके बराबर होगी तो हम जानते हैं कि अगर हम sine 60 degree लिखते है तो हमें result क्या मिलता है radical 3 upon 2 मिलता है तो sine inverse of radical 30 degree, sorry, sine inverse of radical 3 upon 2 यह भी 60 degree के बराबर होगा अगर हम इसको radians में convert करेंगे तो pi by 3 radians तो कोई भी answer ने से हो सकता है उसके बाद एक सवाल था, chapter number 3 general equation of straight lines है इसमें homogeneous equation of pair of two straight lines होती है, passing through origin तो ax square plus 2hxy plus by square is equal to 0 तो जो दो lines होती है, दोनों lines जो origin से पास हो रही होती है L1 और यह L2 इनकी यह combined equation है, तो इनके बीच में यह जो angle है, यह angle किसके बराबर होता है हम जानते हैं कि theta is equal to 2 into, sorry, theta is equal to tangent inverse 2 into radical h square minus a b divided by a plus b के बराबर होता है, तो यह formula होता है हमारे पास उसके बाद, जो है हमारे पास एक सवाल था function से, function से सवाल यह था कि यह था question number 4, यह हो जाएगा question number 5, अब होगा question number 6 हमारे पास एक सवाल था, कि f of x मान लीजिए, x के बराबर है, मतलब यह identity function है उसके बाद f of g जो है, वो बराबर है, x square minus 3 के, तो आप बताईए कि f of इस तरह साथ था कि f of g किसके बराबर होगा, एक composite function है, तो हम लिखेंगे f of g would be equal to f of g of x, इदर आप f of g of x किसके बराबर है, x square minus 3, और in case अगर f of x जो है, x के बराबर है, तो simply हम लिखेंगे कि ये भी x square minus 3 के बराबर होगा, so this would be the required answer, उसके बाद एक सवाल हमारे पास था, कि substitution था कि p of x जो है, ये question number कौन सा होगा, question number 7 होगा, question number 7, p of x जो है, वो बराबर है, ये भी पता नहीं सवाल जो है, मुझे तो नहीं लग रहा कि इस ही कोई value होगी, लेक इसा सवाल, बच्छों जैसे वो नोट करते हैं बिचारे, वैसे ही मेरे पास send कर देते है, minus 3x into k minus 1 into x plus 9, अगर ये है, और p of 3 जो है, वो अगर 0 के बराबर है, तो फिर आप बताएए कि k की value क्या होगी, ये सवाल बुचा गया था, अब अगर ये सवाल बुचा गया तो हल कर देते हैं, तो हम इसको पहले p of 3 करते हैं, p of 3 मतलब जहां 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 पर भी x से उसकी जगा पर हम क्या रखेंगे, 3 रखेंगे, तो ये 3 का square minus 3, x की जगा पर 3, k minus 1, फिर से x की जगा पर 3 plus 9 आजाएगा, अब हम जानते हैं कि सर ये p of 3 किसके बराबर है, 0 के बराबर ह हो जाएगा, 9, ये भी हो जाएगा, 9, into k minus 1, into 3, plus 9, तो ये हो जाएगा, 0 is equal to 9, minus 27, into k minus 1, plus 9, तो अब ये जो 9 और 9 कितने हो जाएगे, 0 is equal to 18, minus 27, into k minus 1, अब ये जो पूरा का पूरा टाम है, इसको अगर हम left hand side पे ले जाएगे, तो ये minus का है, plus का हो जाएगा, 27, into k minus 1, is equal to 18, अब ये 27 अधर जाएगा, तो डिवाइट कर देगा, तो k minus 1 is equal to 18, divided by 27, डिवाइट करेगा, तो k minus 1 is equal to, ये हो जाएगा, 2 upon 3, क्योंकि 9 की टेपल लग जाएगे, अब माइनस का 1 अधर जाएगा, तो पिलस का होगा, k is equal to 1 plus 2 upon 3, lcm निकालेंगे, तो ये हो जाएगा 5 upon 3, तो k की value 5 upon 3 होगी, तो एक ऐसा भी सवाल था, ये था question no.7, अब question no.8 की तरफ मूव होते हैं, पिलसे no.8 जो था, हाँ, एक ऐसा graph मना हुआ था, कि इसका जो slope है, क्या होगा, option A में था के positive, option B में था के negative, option C में था के infinity, option D में था के 0, इसका slope क्या होगा, तो slope जो होता है, basically, M is equal to 10 theta होता है, और theta जिसमें क्या होती है, inclination, inclination होती है, तो इसका जो slope है, इसकी जो inclination है, positive x-axis से बनती है, anti-clockwise move होती है, तो वो आप अगर देखेंगे, देखेंगे, तो ये less than 90 है, this is less than 90 degree, और अगर less than 90 degree है, मतलब किस quadrant में होगा, in first quadrant, तो first quadrant में हमार क्या होता है, positive होता है, तो slope इसका क्या हो जाएगा, positive, उसके बाद, एक binary theorem से सवाल था, कि in case अगर 1 प्लस x whole power n है, where n is positive integer, तो फिर इसमें number of terms कितने होंगे, इस expansion में, binary expansion में number of terms कितने होंगे, तो जितना भी power हो, उससे हमेशा x ज्यादा हो जाते है, in case अगर n क्या हो, power जो हो, वो positive integer हो तो, तो फिर इसके number of terms क्या हो जाएगे, n प्लस 1 ये result होगा, in case अगर n जो है, वो कोई negative integer है, या फिर कोई rational number है, तो फिर इसमें जो terms होंगे, number of terms, वो हमेशा infinite हो जाएगे, क्यो क्योंकि इसमें कोई ऐसा factor नहीं रहेगा, जो 0 हो, इसलिए, तो इसमें number of terms क्या हो जाएगे, infinite, अगर n की बात की जाए, next अगर टेस्ट में आजाए, क्यों जो है, n जो है, n है positive integer, तो बोलिएगा, क्यों हमसे, अगर मान लीजे, n फिर इसमेल 10 है, या 11 है, या 23 है, अगर 23 3 है, n की value, तो number of terms क्या हो जाएगे, plus 1, 24 हो जाएगे, अगर 10 है, तो क्या हो जाएगे, 11, 11 है तो क्या हो जाएगे, 12, लेकिन अगर n जो है, वो कोई negative integer है, like minus 3, मतलब 1 प्लस x whole power minus 3 है, तो इसमें कितने terms होंगे, infinite होंगे, अगर 1 प्लस x whole power कोई rational number है, 7 upon 6, तो फिर इसमें number of terms कितने हो जाएगे, infinite हो जाएगे, तो ये बात याद रखिएगा, उसके बाद एक ratio दे दिया गया, trigonometry में, कि one ratio, one ratio, two, अगर ये ratio है, length of the sides of a triangle, sorry, ये ratio है, angles of a triangle, तो फिर largest angle क्या होगी, अब जानते हैं, one ratio, one ratio, two, ये जो होता है, ये आईसो सेलिस, right angle triangle का होता है, right angle triangle का होता है, हम जानते हैं, कि सर ये 45 degree होगा, ये 45 degree होगा, और double हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, 90 degree, so largest angle is what, 90 degree, इसका option 90 degree होगा, उसके बाद ये बोल रहे थे, कि set of complex number, जो है, set of complex number जो है, वो abelion group होते हैं, abelion group होते हैं, लेकिन किस में, option A, addition में, option B, subtraction में, option C, multiplication में, option D, division, तो division तो किसी खाते में, नहीं आता, subtraction भी इसलिए नहीं आता, क्योंकि ये associative को satisfy नहीं करता, तो ये दो options गलत होगे, अब group ये abelion group तो जाहर है, कौन बनता है, या तो addition बनता है, या तो multiplication बनता है, तो multiplication के हिसाब से, जो inverse होगा, inverse element यहां पर खाते में नहीं आता, तो इसलिए इसको भी हम गलत कर देते हैं, क्योंकि 0,50 का ये complex number है, जिसका under multiplication, मतलब multiplicative inverse इसका exist नहीं करता, exist, does not exist, does not exist, ये exist नहीं करता, लेकिन additive inverse इसका हर खाते में exist करता, इसलिए option इसका क्या हो जाएगा, under addition, set of complex number is abelian group और committative group, उसके बाद, एक सवाल integration से था, integration में x upon a minus 1 with respect to x, x की तो हम जानते हैं, x square upon 2 होगा, और इसके नीचे a है, तो फ़ले लिख ले, minus 1 का क्या होगा, x होगा, plus c, so this would be the integral, उसके बाद, हमारे पास एक सवाल है, sets में से, a union, b intersection c, बराबर है अगर a union b के, intersection a union c के, तो यह कौन सी property है, so this one is a distributive property, distributive property according to what, distributive law और distributive property, लेकिन क्या union over intersection, क्या लिखोगे, union over, union, sorry, over, intersection, ठीक है, उसके बाद, हमारे पास एक और सवाल था, binomial theorem से एक और सवाल आगिया था, a upon x, minus x upon a, whole power कितना है, ten, तो फिर सर, इसका t4, fourth term क्या होगा, तो हम क्या कहेंगे, कि अगर a की value इधर क्या है, इसको compare करोगे, a plus b whole power n, a की जगा पर क्या लिखा हुआ है, a upon x, b की जगा पर क्या लिखा हुआ है, minus x upon a, n की जगा पर क्या लिखा हुआ है, ten, और हमें term कुन सा चाहिए, fourth term, इसका मतलब ये है, कि r की value क्या होगी, three होगी, तो formula है, हमारे पास, t r plus one is equal to n combination r, a power n minus r, b power r, तो हम t r की value कितनी है, three है, तो three plus one रखेंगे, is equal to n की value कितनी है, ten है, तो ten combination three रखेंगे, a किसके बराबर है, a बराबर है, a upon x के, whole power हम लिखेंगे, ten minus three, b की जगा पर लिखेंगे, minus x upon a, क्योंकि b की value minus x upon a, और r की value कितनी है, three है, तो ये मिलेगा, आपको fourth term is equal to ten combination three का मतलब है, ten को three times expand करते जाओ, ten into nine into eight, और नीचे क्या है, three है, मतलब three factorial है, इसको इसा लिखो, ये क्या हो जाएगा, a power seven होगा, और x power seven होगा, multiply by ये क्या हो जाएगा, minus x power three होगा, और a power three होगा, इदर आपके पास two की table, four times three, three times three, fours are twelve, twelve into ten, one twenty हो जाएगा, इस minus की वज़ा से ये minus होगा, इदर three और ये cancel होकर a power four बनेगा, और three ये cancel बनकर x power four बनेगा, so this would be the fourth term, ये जवाब हो जाएगा, उसके बाद, अगर हम थोड़ा आगे चलें, तो एक sequence दी गई थी, minus one comma one, minus one comma one, तो इसका general term बोच रहे थे, के general term इसका क्या होगा, तो general term इसका हो जाएगा, minus one power n, where n belongs to state of natural numbers, अगर n की value आप सेट of natural numbers रखते हो, तो आपको ये result मिलेगा, मान लिजाएं, minus one पे power अगर हम 1 रखते हैं, तो result क्या होगा, one odd है, इसलिए minus one result होगा, minus one पे power two रखते हैं, तो जाहर ये even है, तो ये positive one हो जाएगा, minus one पे power three रखते हैं, तो是啊 four रखते हैं, एविध से two 10 होगा वंगो माइनस वन पे पावर five है तो माइनस वन क्योंके आज है माइनस पे पावज सेट उगे तो वन होगा तो सिक्विश आपकी क्या चॆपकी क्या बनेगी माइनस li residents फिर प्लस वन, माइनस वन, प्लस वन, माइनस वन, प्लस वन, इसका जनरल डम क्या होगा? यह होगा माइनस वन, होल पावर एन, वेर एन बिलॉंग्स तो सेट आफ नेच्रल लमबर्स. उसके बाद एक पर्मूटेशन कॉम्बिनेशन से सवाल दिया गया. थोड़ी सी लेवल यह हाई करते जा रहे हैं, मैं आपको बता दूँ, कि जो भी नेक्स टेस्ट देने जा रहे हैं, तो वो थोड़ी सी अपनी तयारी बहुत अच्छी रखे हैं, क्योंकि यह सवाल मतलब इतने आसान नहीं दे रहे, the seven books in total, seven books है, seven books in total, out of seven, two are algebra and calculus, यह हमारे एक exercise का भी सवाल है, it's calculus, find the number of ways, number of ways, in which, in which they are arranged, means seven books are arranged, arrange किये जाएं, product rule अगेगा, arranged, such that, these two books, these two books की बात कीज़े रहे हैं, मतलब algebra and calculus are not together or not consecutive, ऐसा भी बहुल सकते हैं, अगर यह consecutive ना हो, तो फिर कितने ways होंगे, तो number पहली बात यह हैं, कि अगर seven books हैं, तो हम इसको product rule लगाएंगे, तो यह हो जागा seven factorial, और seven factorial हो जाएगा, I think, seven twenty multiply by seven zero fourteen one five zero four zero, यह हो जाएगा five zero four zero, तो पहली बात यह है कि आपको यह factorials याद होने चाहिए, seven, if अगर याद नहीं है तो जल्दी जल्दी कर लीजेगा, लेकिन seven factorial तक तक तो आपको याद होने चाहिए, 7 factorial तो 7 books हैं तो यह क्या हो जागा 7 factorial लेकिन आगे चलके यह यह बोल रहा है कि उनमें से 2 books जो हैं वो algebra और calculus पे हैं और वो क्या नहीं होने चाहिए they are not consecutive वो consecutive नहीं होने चाहिए तो फिर पहले तो हम यह लिखेंगे कि अगर वो consecutive होंगे तो क्या होगा if they are if they are यह मैं समझाने के लिए कर रहा हूँ लेकिन विससे अगर आपकी practice अची होगे तो इसको आप directly करते जाओगे if they are consecutive then आप क्या करोगे यह algebra और calculus का एक block बन जाएगा बाकी कितने books हैं आपके पास 5 होंगे तो total कितना block बनेगा 6 का बनेगा तो यह हम क्या लिखेंगे 6 factorial 6 factorial बराबर होता है 720 के लेकिन algebra और calculus का in case अगर block बनता है किसका block बनता है algebra और calculus का block बनता है तो इसा तो नहीं है ना कि हमेशा पहले algebra आए इसा भी तो हो सकता है कि पहले calculus आए बाद में algebra आए तो plus 1 तो यह हो जाएगा 6 factorial एक और हो जाएगा तो 6 factorial plus 6 factorial कर दो या multiply by 2 कर दो तो यह multiply by 2 करोगे तो यह हो जाएगा 1440 1440 यह ways होंगे जब यह दोनो क्या होंगे जब यह दोनो क्या होंगे if they are consecutive but if they are not consecutive if they are not consecutive अगर वो consecutive नहीं होंगे तो हम ये कहेंगे कि टोटल वेस कितने थे 7 बुक्स के 5-0, 4-0, माइनस अगर वो consecutive होंगे तो कितने वेस थे 14, 40, अगर इसमें से माइनस करेंगे तो यह होजागा 3600 वेस तो 3600 वेस होंगे जब यह not consecutive हो तो तो यह सवाल था मैं ये बोल रहा हूं कि थोड़ी सी वो test high करते जा रहे हैं याद रखिएगा नेकिन कुछ सवाल तो बहुत आसान रहे हैं तो cos alpha minus beta एटो बार बार repeat हो रहा है हर test में repeat हो रहा है cos alpha minus beta किसके बराबर होगा तो cos alpha cos beta plus sin alpha sin beta तो ये वाले जो फार्मुले हैं fundamental of trigonometry ये भी आप याद कर लें और एक सवाल ये भी बार-बार आ रहा है कि degree को radian में convert करो या radian को degree में convert करो बोले 315 degree कितने radians के बराबर होगा कितने radians के बराबर होगा तो इसको मैं इसा लिख सकता हूँ 7 into 45 degree 7 into 45 degree के बराबर होगा 315 7 into pi by 4 के बराबर होता है तो ये हो जागा 7 pi by 4 radians एक सवाल ये भी था उसके बाद eccentricity of ellipse इनने पूछी है तो आप याद कर लीजे कि मेरे अगर आप youtube पर lecture देखेंगे तो मैंने जब phonics section समझाया था तो उसमें सबसे पहले तो मैंने eccentricity define की थी के circle की क्या होती है 0 होती है पेराबोला की क्या होती है 1 होती है ellipse की जो होती है 0 और हमेशा 1 के बीच में होती है और hyperbola की क्या होती है greater than 1 होती है और अगर ये infinity पर पहुंच जाए तो ये हो जाते है पेराबोला अगर 0 होगी तो circle तो ये सवाल आया था इधर के भाई ellipse की eccentricity कितनी है तो हमेशा it lies between 0 and 1 अगर 0 होगी exactly 0 तो circle अगर 1 होगी तो पेराबोला लेकिन 0 और 1 के बीच में होगी तो ellipse अगर greater than 1 होगी तो hyperbola और infinity होगी तो pair of two straight lines उसके बाद एक सवाल इन्होंने equations में से तिया था simple equation linear equation थी a number in which सवाल था a number in which thrice of it thrice of it is added the result is the result is 28 find the number तो ये options में से भी कर सकते हो लेकिन simple equation बना लो let the number is x plus इसमें thrice of this number is added 3x added करने तो result क्या मिलता है 28 मतलब इसको add करोगे तो 4x is equal to 28 4 की table लग जाएगी तो x is equal to 7 so the number is 7 7 में अगर 3 times of 7 8 करते जाओगे तो 28 मिल जाएगा proof होगया तो 7 is the required number उसके बाद एक determinant का सवाल था और उसके बाद inverse का भी आखरी सवाल था जो मेरे पास available थे जो मुझे मिले तो determinant का 3 by 3 का सवाल था इसर 1, 2, 1 0, 0, 0 1, 8, minus 3 इसका determinant क्या होगा तो आप जानते हैं कि सर 2nd row जो है इसके सारे elements क्या है R2 is equal to 0 so the determinant would be 0 उसके बाद एक और चीज़ आप नोट कर दीजेगा कि 3 by 3 का अगर determinant आता है तो उस पे आप अगर 0 option है तो अगर आपको determinant नहीं पड़े हुए तो आप 0 option लगा दीजेगा ऐसा कोई सवाल देखे मेरी जान तो आप क्या कर दीजगा 0 कर दीजेगा क्योंके वो 0 ही देते हैं 3 by 3 का 0 ही देते हैं जिन्होंने बिलकुल भी जिन्हें 3 by 3 का determinant नहीं आता तो अगर 3 by 3 का determinant दीजेगा अगर option में 0 है लगा दीजेगा उसके बाद A matrix है ये भी बार बार repeat हो रहा है 2 by 2 2 1 4 4-4 मतलब मेहरान की psychology आपसे पकड़ लें किया कर रहे है कौन कौन से सवाल रपीट कर रहा है तो ये तो हमेशा repeat हो रहा है कि A matrix दे रहे हैं और बोल रहे हैं कि इसका A inverse exist करेगा के नहीं करेगा exist तब करता है जब किसी जो matrix क्या हो non singular हो अगर वो non singular होगी non singular मतलब invertible मतलब क्या invertible होगी invertible तब ही होती है जिसका determinant 0 के बराबर नहीं होता तो इसका determinant find करें ये क्या होगा सरी होगा minus 8 ये इसको minus करेंगे तो minus 4 क्या मिल रहा है minus 12 is not equal to 0 hence this matrix is invertible इसका inverse exist करेगा तो option A में क्या था option A ये था कि A inverse exists option B में क्या था option B में क्या था कि A inverse does not exist option C में क्या था option C में था क्या A is singular क्या A singular है no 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 A is singular no A singular नहीं है D क्या था 39 option आप क्या क्या करेंगे A inverse exists क्योंकि exist करेगा क्योंकि इसका determinant 0 नहीं है अगर zero होता तो exist नहीं करता तो ये चंद सवाल थे जो मुझे मिले जो मैंने आपको explain किये हैं अभी रात के आप देख सकते हैं कि कितने बज़ रहें तीन बज़ कर 17 मिनट तो मुझे आप ही मिले हैं अगर आप सुबा को अठें तो पेले ये वीडियो देखकर जरूर जाएगा शायद इसमें से 4-5 सवाल लग जाए और पिछली वीडियो भी आप देख लीजेगा आप मेरे चैनल प्रोफिसर अख्तियार महर को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजेगा और कल जो भी बच्चे पेपर देने जा रहे हैं कैंडली मेरे वाटसप नंबर पर 03312677132 पर जल्दी ही जितने भी सवाल आप से याद होते हैं मैथमेटिक्स के तो वह आप मुझे सेंड कर दीजेगा थैंक्यू वेरी मच्छ अलाफिस